आज से पाँच हज़ार साल पहले की बात है। himlands में दो तरह के लोग रहते थे, गॉड्स एंड डेविल्स। गॉड्स का राजा था नॉच एंड डेविल्स की रानी थी जो कि हमारी थी एंडर ड्रैगन, क्योंकि वो सबसे अलग थी, क्योंकि वो पूरे खुले सांड की तरह घूमती थी पूरे ओवर वर्ल्ड में और इतनी मतलब इतनी ज़्यादा पावरफुल थी, अगर वो एक स्टोन गिर जाए उसके से तो पूरा का पूरा himland नष्ट हो सकता था। सो ऐसी थी वो एंडर ड्रैगनी। अब उस एंडर ड्रैगनी को आ, क्या बोलते हैं, मतलब ऐसे ही ओवर वर्ल्ड में घूमती रहती थी। तो गॉड्स लोग को उसको ठिकाने लगाने के लिए कुछ ना कुछ तो करना था, बट वो लोग कुछ कर नहीं सकते थे because जो डेविल की रानी थी एंडर ड्रैगन, जिसको सब लोग बोलते थे डायमेंशन एंडर ड्रैगन, उसको एक वरदान मिला था कि वो अमर रहेगी लाइफ टाइम के लिए, वो कभी मर नहीं सकती। फिर उन लोगों ने बहुत ज़्यादा दिमाग लगाया, फिर सोचा कि इसके साथ मतलब डेविल्स वर्सेस गॉड्स की लड़ाई करनी पड़ेगी।
है।
सो गॉड और डेविल की एक दिन बहुत ही भयानक लड़ाई हुई जिसमें आधा himlands नष्ट होने वाला था। बट himlands का जो एक पार्ट था जो कि नष्ट होने वाला था, उसको एक गॉड यानी कि गॉड के अपने किंग ने उस उस पार्ट को अलग कर दिया, जिसको dark himlands के नाम से जानते हैं। Because जो युद्ध हुआ था वो himlands के एक पार्ट में हुआ था जो कि himlands का मिरर वर्ल्ड था, जिसको उन्होंने अलग कर दिया ताकि इसका रियल himlands पे कोई इम्पैक्ट ना पड़े। गॉड्स ने मिलकर बहुत सारे डेविल्स को मार दिया था, लाइक बहुत सारे जैसे जिन एंड डेथोमैन, ऐसे बहुत सारे डेविल्स को मार दिया था। बट अभी भी बहुत सारे बचे हुए थे, like herobrine entity 303 and इन सबको प्रोटेक्ट कर रही थी एंडर ड्रैगन की क्वीन, सॉरी डेविल्स की क्वीन यानी सो इन गॉड्स को मतलब याद आया कि इन लोग से भी पहले डायमेंशनल गॉड्स रहते थे, जो कि डायमेंशनल एंडर ड्रैगन से डायमेंशनल एंडर ड्रैगन जो है डायमेंशनल गॉड से ही है, क्योंकि ये सिंपल एंडर ड्रैगन थी एंड ये डायमेंशनल गॉड से इसको ये सब पावर्स मिली हैं। सो ये सब लिखा हुआ था उनके himlands पुराणों में। लाइक himlands की एक बहुत ही ज़्यादा पुरानी किताब होती थी जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा एंशिएंट टाइम की चीज़ें लिखी रहती थी। तो गॉड्स को जैसे ये पता चला तो वो लोग उसके अंदर एंडर ड्रैगन यानी कि डायमेंशनल एंडर ड्रैगन की कमज़ोरी ढूंढने लगे। तो वो लोग देखे कि ender dragon dimensional ender dragon की कमज़ोरी नहीं है, because ये उन्हें डायमेंशनल गॉड से उनकी सारी पावर्स मिली है। सो उन्होंने ये भी दिया था कि उसकी कोई कमज़ोरी नहीं होगी, बट उन्हें ये नहीं पता था कि वो इस चीज़ का गलत फ़ायदा उठाने लगेगी। सो उन लोगों ने अब सोच लिया था उसको मारने का कोई ना कोई उपाय ढूंढना पड़ेगा। सो यह देख रहे थे साक्षात डायमेंशनल गॉड। अब उनको लगा कि उनको भी नहीं पता था कि अब इसे हराने का कोई तरीका ढूंढना भी पड़ेगा, because वो सोचे थे कि वो इसका कभी भी गलत फ़ायदा नहीं उठाएगी।
सो वहाँ आते हैं और उनको एक आइडिया देते हैं। वो बोलते हैं कि तुम्हें एक एक जगह बनानी पड़ेगी जिसके अंदर कोई नहीं आ सकता एंड इसको प्रोटेक्ट करेंगे ब्लड गोलम्स। तो इतना आइडिया दे के वो चले गए। वो लोग सोचे कि हमें क्या जगह बनानी चाहिए, तो वो लोग सोचे कि एक ऐसी जगह बनानी चाहिए जहाँ पे जाने पे सब चीज़ ख़त्म हो जाए, तो उसका नाम हम लोग रखते हैं दी एंड। अब ये चीज़ बनाने के बाद अब उन लोगों ने सोचा कि ऐसे कौन सा पोर्टल बनाए जिससे हम लोग दी एंड डायमेंशन में चले जाएं। तो उन्होंने बनाया StrongHold. अब उसको प्रोटेक्ट कर रहे थे blood golems, because blood golems भी कुछ कम पावरफुल नहीं थे। अब उन्होंने किसी तरह करके उस एंडर ड्रैगन यानी कि डायमेंशनल एंडर ड्रैगन को वहाँ पे कैप्चर कर दिया। बट अब क्या था, और डायमेंशनल एंडर ड्रैगन भी थोड़ी मुश्किल में पड़ गई और वो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा भी गई। तो अब उसको एक और, उसके अंदर एक और वरदान था, अगर उसका एक भी रक्त टपकता है तो उससे एक नई डायमेंशन की शुरुआत होगी एंड वहाँ से एक, एक और दी एंड के डायमेंशन की शुरुआत होगी एंड उसमें एक और एंडर ड्रैगन आ जाएगा। सो, ऐसे ही चलता रहा एंड बहुत सारे StrongHolds बनते रहे। बट वो एक लौता और सबसे पहला StrongHold था जो कि himlands में अभी हम लोग को मिल सकता है एंड उसके अंदर जाना मना है because ender dragon ही आज भी उसी गुस्से में है, उसी भड़ास में है। अगर जो भी वहाँ आता है तो उसका वो स्टोन गिर जाएगा एंड पूरा का पूरा himlands नष्ट हो जाएगा।